तो सबसे पहले हम पेपर की करने करने के लिए इस तरह से आप नियूज फेपर रखने के बाद आपने जो इस तरह से डायाग्राम बनाएं उनको फॉलो करें ली वही है तो मैंने लिया था 22 इंच इस तरह से यहां से यहां तक था हमारा ट्वेंटी वान इंच उसके बाद हमने वान इंच में इसमें हमने स्टेचिंग के लिए तो हम इसको यहां से यहां तक मेजर करेंगे यह मेरा 22 इंच ही है तो खूछ एक्स्ट्रा मेजर्मेंट की जरूरत नहीं है फिर हमने यहां से पूरा नीचे तक के लिए फ्लार बनाने के लिए जो मेजर्मेंट गी आता हूँ हमारा आया था 32 इंच तो 32 इंच के लिए हम एक्छली इसको इस तरह से रतना है पेपर को, तो ये वाला जो हिस्सा Kita हमारा 22 इंच है। अधर इछार को हिला ही तो इक्सडा लोे जरूत नहीं हैosion रख नहीं तो इस तरह से हमारा 42 इंच है। अगर आप बहुत ज़्सडा है तो आप उसके cutting करके निकाहत तो यह हमारा एक ब्लॉक बन गया है 22 x 32 इंच का यह हमारा फ्रेंट साइड हो गया इसको हम ऐसे ही रख लेंगे अब एक दूसरा नियूस्पेपर लेंगे इस पर हम बैक साइड की कटिल करेंगे पर नियूस्पेपर पर सबसे पहले हमें ट्राइ करना चाहिए ताकि कुछ भी अगर गलती होगी तो नियूस्पेपर पर ही होगी आपका कपड़ा नहीं खराब होगा अगर आप डारेक्ट कपड़े पर मार्किंग करना शुरू कर देते हो तो उससे आपका कपड़ा जो है सोट नहींए करेंगी ओस बाल आणड़ी ट्वेटी होगी तो यहां पर जाताइक हो गया जो हमें मेंच में ही लेनी है इस चीज के खास्तोर से गहान तो यहां पर एक मार्क कर लेंगे यहां पर भी करेंगे और यहां पर भी कर लेंगे यहां पर लिए यह उगया हमारे 20 इंच अब इस पेपर को हम यहां पर फोल्ड कर दीगे पर फोल्ड करने के बार आती से इसमार को रिमूव कर लें काटके निकाल लें को आपका जो मेजर्मेंट आएगा वो यह आएगा 22 इंच मैंने यह पेशिक से काटके निकाल लिया है अब इसमें वहाला साइड बनाएगे इसमine बनाने के लिए इसमीरी में यह जार्मेंट यह 22 इंच था और यह मैरा 6 इंच के लिए हम düş यहां तक है हुल इस तरह से यह सिक्स इंच आ गया सिक्स इंच आने के बाद हम इसको भी जो एक्स्ट्रा पेपर है उसको काटके निकाल देंगे जो कपड़ी जो करते हैं आप इनी निविज पेपर को रखके कर सकते हो और या फिर जैसे मैं इंपे निशान लगा-लगाए कर रही हूँआ अप उस तरीकेसी कर सकते हूं तो जो एक्स्ट्रा पेपर उसको हम काटके निकाल देंगे तो जो हमारा साइज आएगा यहां से यहां तक हमारा यह आगया और यह जो हाइट आई है वह यह आगया यहां तो यह 22 वाई 6 इंच आगया हमारा इसको भी हम साइड मे रख लेंगे एक चीज का हमेशे ध्यान रखे कि जो भी आपका एक्स्ट्रा मेजरमेंट है जो भी मेजरमेंट लेने के बाद जो भी एक्स्ट्रा पेपर बचाया है उसको काटके जबूर निकाले अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप से गलती हो सकती है अब जो है हम यह वाला साइड बनाएंगे इसको बनाने के लिए हमने क्या किया क्या है क्योंकि यह दो साइड पर सेम ही तरह का पैटरन यूज किया गया है तो मैं इसमें क्या करें अपने कपड़े को फोल्ड करेंगे इस तरह से है मेरे जो मैं जिस कपड़े का यह मैं बनाऊंगी उस कपड़े के खासित है कि मैं उसे फ्रेंट और बैक कैसे भी यूज कर सकती हूं लेकिन कई वार ऐसा होता है कि फ्रेंट साइड का पैटरन अलग होता है अंदर से कपड़ा डल होता है तो उसके लिए आपको जो कटिंग है थोड़ी डिफरेंट तलकी से करने पड़ेगी जहां पर आपको एक ही साइड के एक ही तरह की दो पैटरन यूज करने पड़े है करने का लिए इस वाले हिस्से की कटिंग अलग होगी और पीछे वाले की जो दूसरा हिस्से उसके लिए कटिंग अलग होगी तो कि मेरा जो कपड़ा है उसको मैं किसी भी तरह से यूज़ कर सकती हूं तो यह दोनों एक हिताय से चल जाएंगे कि एक जमनी जो ड्राइग्रंह बनाए था कुछ इस तरह की से बनाया था इसके लिए तो इस वाला हिस्से लेंगे यह फॉलो कर इंगे इसके लिए हमारा इपटी इंच था यहां Doug क सब्सक्राइन कर दोने करना data जिद्षा गैए यहां से अनल देके बायर हम यहारा हिस्सा ल साह पर 6 इंच साहना है, वाइप 4 इंूने का हुए, पॉस्त फॉन टे मिजरमेंट इस हमारी बाके हो फाइफ यहां से एंच साहन कि क्या हुआर करेंगे i s started手 में 6 इंच हो ओगा यहां से यहां तक का प्लस में वन इंच करेंगे स्टिचिंग लिए तो हमारा चेट टोतल तो थarningSchallove9 best गभी यहां TWài ही की थरृक आए चैनली इस सबदोफान है करने काशना है 5 यहां से यहां तक हमारा आया था तो हम इसको पालता क्यuba यह हमारा आगया है यह हमारा पुरा 7 इंच है यहां से यहां तक का उसके बाद हमने जो मेजरमेंट यह हमारी जो है यहां से यहां तक की 22 है तो यह हमारा पुरा 22 है यहां से यहां तक का पुरा 22 है उसके बाद जो है यहां से यहां तक का हमारा 6 इंच है तो हम यहां पर एक 6 है कि इस तरीके से हैं पर यह हमारा मार्क लग चुका कि अधरि शुन्हों हXi.com कर लेंगे송िह और कि यह उनीफिम्ध कि इसको फाईर अच्ट पर संदर मिला है यह तरह से आगया 11.5 और जो यह है हमारा वल इंच हो गया यह वाला इससा यह आगया यहां पर वल इंच इस तरह से उपर की तरफ मार्ट कर देंगे अब हम जो इसकी कटिंग करेंगे यहां से इतना कट करके इसमें से एक्स्ट्रा निकाल देंगे तो इसमें जो हमारा यह एक्स्ट्रा है इसको हम कट करके निकाल देंगे जो भी हमने निशान लगाए हैं उसी पे से आपको कट करना है यह दिखिए यह इस तरह से कुछ बना है तो यह हमारे दोनों बन चुके हैं इस तरह से अब देख सकते हो एक जो यह है इस तरह से है यहां से इस तरह से आएगा और यह इस तरह से लगा जाएगा इस पर कि अर्टु कि अर्ट वी बनां यह दो से कषीचों स हमारी पेपर पर हो चुक है यह बूसरे हिस्से कोने pride कोंख फोर्ण को पूल है यह भाला हिस्स बान के तयार हुहaquin पांच पीस तयार है यह साइड के है इसमें यह लैवल रिवेल यह हमारा जो प्रेंट का मैं यह वह वा मैंने बहुत सकते हैं पर फोल्ड करें हैं तो लगवक इतनी ह embryo तो जब आप इस क्तिल पक्तरवा का चैन्हें च्छाइब करते हैं झाल सब फ्रेंट साइड़ करते हैं यह जो था और यह था जुरी हलसा perfect तो यहμεрах धीन नाती युद्र तो यहां से यहां तक थो मेंा अच्छे से नाश्य यह हैं। तो यहां से यहां तक पूरा कि यहां से यहां तक तो यहां पर हमारा जो है यह 32 जाया इस लाइप कर लें तो जब अपने कप्ड़े को फोल्ड करके रखेंगे इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे तो एक साथ आपकी दोपीस की कटिंग हो जाएगी तो यहां सब्सक्राइब दूसरा पर प्रेपर का तो यहां से अपना कॉर्नर से को मैच कर ले इस तरीके से हैं मैच करनेके बाद जहां तक भी आपका ये पेपर जा रहा है यहां पर पेपर जाने के बाद आप महा पर निशान लगा ले पैप कि निचान लगाले के बाद आप उसके वहीं से कटिंग कर दें इसमें आपको यहां पेपर रखा और डारेक्ट आप जहां पेपर आया है वहीं से उसकी कटिंग करना शुरू कर दें लेकिन क्यूंकि यह पेपर की लेंथ थोड़ी कम रहा गई थी तो हमने इसको वहीं तो ये दो इससरे बनके तयार हो चुक Ник cigar एक ये वाला है और ये वाला है सबसे इसे तरह से आपके सोके के सीट तो आप इसको भी इस तरह से और यहाँ तक आपका आया है जहाँ पय पर आ रहा है यहां से लेकर इवस यहां तक यहां तक सूंसें नहीं पर. और Mormon's कैनल की मुला अगर चाहला कोमेजर्मेंट मेना की लिएधो दूछ दूछ तक मेनरे में लगा देंगे यहां पर 22 आएगा वहां पर एक निशान लगा देंगे उसके पाद हमारा जो यह था उपर वाला जारग पर की तरह वो 20 इंच था तो हम इसको क्या करेंगे 20 से तो हम इस तरह से ये 20 हो गया वारा सब्सक्राइब हमारा हम इसके हेS ikon ते ला रहा देंगे रिस्तार से हम यह पूरी एक लाल लगा लेंगे लाई लगाने के बाद हम इसकी कट उल गपोओ लेंगे तो इसतरे से के इसके हमारे चापMr. चुम फोश्राइब के तयार हो जुक्य करेंगे साइड के लिए हमने इस वाल पेपर लिया है जिसमें इस तरह से लेवल आया हुआ है इस पेपर को रख लेंगे हम इस तरह से और पेपर को रखने के बाद हम इसकी तटिंग कर देंगे कि यह वाली हमारी कटिंग हो चुकि है इसी तरह से हम दूसरी स्थी के भी कटिंग कर लेंगे अब हम इस वाले से कि जो एक छोटा रेक्टेंगल पीस आएगा उसके लिए इस तरह से इसको कपड़े को फोल्ड कर दियू ताकि एक सार दो पट्टिया निकल आए इस तरह से इस पर रख लेंगे और इसके कटिंग करेंगे इस तरह से हमारी दो पट्टिया बनके तयार हो गई है तो यह हमारे कपड़े के सब की सब्सक्राइब आइसे कैसे बॉक है नेक्स बीडियो के इनकी स्टिशिंगक की सिलाई के गते हैं तो चलिए आजसे इस वीडियो में इतनी swiftly है और हमारे इस वीडियो को आफिनी तक जरूर पूरते के आप सब का बर्बर दाने वार।